जय हिंद दोस्तों, मैं सुनील रोशन स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel physical education arena में। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, हम प्रिपरेशन कर रहे हैं आगामी आने वाली Physical Education की परीक्षाओं की, जिसमें मैं आपको EMRS, UPTGT, LT grade जैसे एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करवाता हूं। दोस्तों आज हम देखेंगे हमारा आठवां चैप्टर श्वसन तंत्र यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में, जो कि होने वाले हैं बेस्ट 25 क्वेश्चंस। दोस्तों इन 25 क्वेश्चंस में से आपको मैक्सिमम एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देर न करते हुए चले शुरू करते हैं आज की क्वेश्चन सीरीज़। तो आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हवा में कितने प्रतिशत नाइट्रोजन होती है? यानी कि जो वायु होती है उसमें ढेर सारी गैसें होती है दोस्तों, उसमें नाइट्रोजन जो गैस होती है ना उसकी कितनी प्रतिशत मात्रा होती है दोस्तों? 68%, 78%, 58% या फिर 88%। तो जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो ऑप्शन बी 78%। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा जो भी वायु होती है, जो बाहर वायु हम इनटेक करते हैं उसमें जो नाइट्रोजन की मात्रा होती है ना वो 78% होती है दोस्तों, और ये सबसे ज़्यादा मात्रा होती है। ठीक है दोस्तों, अन्य गैसों के मुकाबले नाइट्रोजन ही वो गैस है जिस जो कि इन सारी गैसों में सबसे ज़्यादा मात्रा में होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक सामान्य व्यक्ति एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? आपके ऑप्शन है दोस्तों बारह से बाईस से तीस बार, दो से बारह बार, बारह से बीस बार या फिर सोलह से अट्ठारह बार। देखो दोस्तों एक्चुअली इसमें क्या हुआ ना, ऑप्शन में दोनों, इसमें दो ऑप्शन सही हो सकते हैं। आपका ऑप्शन सी भी इसमें सही हो सकता है और ऑप्शन डी भी सही हो सकता है। ठीक है, बारह से बीस बार भी कुछ बुक्स में दे रखा है और सोलह से अट्ठारह बार भी कुछ बुक्स में दे रखा है। ठीक, वैसे जब ये आप क्वेश्चन आपसे पुटअप होगा ना ये वाला, तो इसमें ये दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं देगा। तो अगर ये दोनों ऑप्शन आपके उसमें दिखते हैं, कोई भी एक ऑप्शन आप इसमें से चूज़ कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एपिग्लॉटिस किस तंत्र का भाग है? पाचन तंत्र का, श्वसन तंत्र का, तंत्रिका तंत्र का या रक्त संचरण तंत्र का। अभी तो दोस्तों हम लोग जान ही रहे हैं कि हम श्वसन तंत्र पढ़ रहे हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम, तो ऑब्वियसली ये क्वेश्चन आप बहुत आराम से लगा लोगे कि ये श्वसन तंत्र का ही पार्ट है, रेस्पिरेटरी सिस्टम का ही। बट जब एग्जाम में पूछा जाएगा तो वहाँ मिक्स क्वेश्चन होते हैं ना, तो वहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। ध्यान रखना इस चीज़ को कि एपिग्लॉटिस जो होता है वो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का ही पार्ट होता है और ये एक ढक्कन नुमा होता है। ये मैक्सिमम क्या होता है ना, कि जो आहार होता है, जो फूड हम इनटेक करते हैं ना, उसको डिवाइड करने का काम करता है, ताकि वो फूड जो हम खा रहे हैं, पानी जो हम पी रहे हैं, वो हमारे लंग्स में ना जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, श्वास नली यानी कि विंड पाइप के ऊपर एक छोटा सा ढक्कन नुमा भाग होता है जो कि भोजन खाते वक्त भोजन के कण को श्वास नली में जाने नहीं देता, उसको रोकता है, उसको क्या बोलते हैं? अभी हमने डिस्कस किया इससे पिछले क्वेश्चन में दोस्तों। अब इसमें ऑप्शन देख लेते हैं, ब्रोंकस, एल्वियोलाई, ओसोफेगस या फिर एपिग्लॉटिस। तो आपका सही आंसर होगा दोस्तों इसमें ऑप्शन डी एपिग्लॉटिस। अभी इससे पहले क्वेश्चन में हमने देखा, ठीक है, कि किस लिए होता है ये, मुख्य रूप से आपके लंग्स वगैरह में भोजन को नहीं जाने देता, उसके श्वास नली वगैरह में, ठीक है, उसको सही से प्रिकॉस करके रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मनुष्य द्वारा सांस में ली गई वायु में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? दोस्तों बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है, लेकिन आपने देखा होगा ये मैक्सिमम नंबर ऑफ एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पुटअप किया गया दोस्तों आपसे। आपके ऑप्शन है इक्कीस परसेंट, इकतीस परसेंट, इकतालीस परसेंट या फिर इक्यावन परसेंट। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए इक्कीस परसेंट। ठीक है दोस्तों। दोस्तों देखो, प्रिपरेशन तो बहुत लोग करा रहे हैं, मैं भी करा रहा हूँ, बट जहाँ से सही चीज़ें मिल रही हैं आपको उसको इनटेक करिए और अपनी एक अच्छी सी नोट्स बनाते हुए चलिए। ठीक है, और इन क्वेश्चंस को आप आराम से वन लाइनर में भी आप आराम से एक अच्छी खासी नोट्स बना सकते हो। देखो दोस्तों, नोट्स मैं भी बनाता हूँ और नोट्स बनाने से क्या होता है ना, चीज़ें रिवाइज बहुत आसानी से हो जाती हैं। तो जहाँ तक मेरा मानना है आपको नोट्स ज़रूर बनानी चाहिए दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, व्यक्ति द्वारा श्वसन क्रिया यानी कि रेस्पिरेशन में निकलने वाली जो वायु होती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है ना, उसकी कितनी मात्रा होती है। देखो दोस्तों, जब हम ऑक्सीजन को इनटेक करते हैं तो जब बाहर छोड़ते हैं सांस को तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बाहर निकलती है ना हमारी बॉडी से, तो उसकी मात्रा पूछा है कि बाहर निकालते वक्त वायु में उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है दोस्तों। तो यहाँ पे आपके ऑप्शन है दोस्तों 5.5 परसेंट, फोर पॉइंट सिक्स परसेंट, फोर पॉइंट फोर परसेंट या फिर 4.3 परसेंट। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा यहाँ पर option D four point sorry option C four point four percent. ठीक है दोस्तों, तो जो भी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है वो होती है 4.4 परसेंट की मात्रा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन द्वारा बाहर निकली वायु में सबसे अधिक मात्रा कौन सी गैस की होती है दोस्तों। देखो दोस्तों, अभी भी हमने इससे पहले डिस्कस किया था नाइट्रोजन के बारे में, आपको याद होगा तो, है ना। नाइट्रोजन ही वो गैस है दोस्तों जो कि सबसे ज़्यादा मात्रा में वायु में होती है मौजूद। ठीक है, तो यहाँ पर भी आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी नाइट्रोजन गैस दोस्तों, जो कि सांस छोड़ते वक्त या निकालते वक्त सबसे ज़्यादा मात्रा में होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वाइटल कैपेसिटी किस यंत्र से मापी जाती है? ठीक है दोस्तों, तो आपके ऑप्शंस है डायनामोमीटर। अब डायनामोमीटर तो जहाँ तक मेरे को पता है वो स्ट्रेंथ मापने के लिए होता है। स्टेथोस्कोप से तो आपने देखा होगा डॉक्टर वो आपकी ब्रीथ वगैरह चेक करता है, है ना, सांस कैसे चल रही है। फिर स्पायरोमीटर जो होता है दोस्तों, ये आपकी लंग्स कैपेसिटी या वाइटल कैपेसिटी को ही मापने के लिए होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन सी स्पायरोमीटर।
ठीक है, स्किन फोल्ड कैलिपर की बात करें तो ये कहीं ना कहीं आपकी चर्बी वगैरह नापने के काम में आता है। देखा होगा आपने अपने बीपीएड के प्रैक्टिकल वगैरह में इन सारी चीज़ों का आपने यूज़ किया होगा दोस्तों। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी काफ़ी एग्जाम्स में आप कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक बार सांस लेने की प्रक्रिया कितने सेकेंड में पूरी हो जाती है दोस्तों? यानी कि जब हम एक बार सांस लेते हैं ना, एक ब्रीद लेते हैं, तो वो कितना टाइम में कंप्लीट हो जाती है दोस्तों? दस सेकेंड में, साठ सेकेंड में, पाँच सेकंड में या फिर फोर्टी फाइव सेकेंड्स में। तो यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन सी, फाइव सेकेंड्स। ठीक है दोस्तों, तो पाँच सेकंड के अंदर हमारी एक बार सांस लेने की पूरी प्रक्रिया, यानी कि हम सांस को अंदर भी भर लेंगे और सांस को बाहर भी छोड़ देंगे। ठीक है, इस ये पूरी प्रक्रिया आपकी पाँच सेकंड में कंप्लीट हो जाती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वाइटल कैपेसिटी का सूत्र क्या होता है, यानी कि फॉर्मूला क्या होता है? वाइटल कैपेसिटी या बोल दो लंग्स कैपेसिटी, इसको नापने का जो फॉर्मूला होता है ना वो क्या होता है दोस्तों? तो आपके ऑप्शंस हैं, जैसे इसमें एक ने दिया vital capacity is equal to tidal volume plus complementary plus supplementary, या वाइटल कैपेसिटी आपके वाइटल वैल्यू के बराबर होती है, या vital capacity is equal to vital value plus complementary, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन होगा, वाइटल कैपेसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है ऑप्शन ए, वाइटल कैपेसिटी जो बराबर होती है वो tidal volume plus complementary plus supplementary. ठीक है, याद रखना इस चीज़ को दोस्तों, इसमें कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री दोनों को ही ऐड किया जाता है टाइडल वॉल्यूम के साथ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दोस्तों, लंग्स कैपेसिटी का सूत्र क्या होता है? सॉरी दोस्तों, इससे पहले मैंने वाइटल कैपेसिटी को लंग्स कैपेसिटी बता दिया था, वो अलग चीज़ है। ठीक है, तो यहाँ लंग्स कैपेसिटी का सूत्र क्या होता है? रेजिडुअल वॉल्यूम होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम होता है, vital capacity plus residual volume होता है, या फिर कार्डियक आउटपुट होता है। तो यहाँ पर आपका होगा ऑप्शन जो सही होगा वो होगा ऑप्शन सी, लंग्स कैपेसिटी बराबर होती है vital capacity plus residual volume के दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखना है, vital capacity plus residual volume, इन दोनों को मिला करके ही आपकी लंग्स कैपेसिटी बनती है दोस्तों। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन हमारा, जोर से मुंह से हवा निकालने के बाद, यानी मैक्सिमम इन एक्सहेलेशन जो हम करते हैं उसमें हवा फेफड़ों में कुछ ना कुछ बची रह जाती है, तो उसको क्या बोला जाता है दोस्तों? यानी हम तेज़ी के साथ सांस को बाहर फेंकते हैं ना, तो उसमें तब भी फेफड़ों में कुछ ना कुछ हवा हमारी बची रह जाती है दोस्तों, तो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? रेजिडुअल वॉल्यूम बोलते हैं, वाइटल कैपेसिटी बोलते हैं, या रेजिडुअल कैपेसिटी बोलते हैं, या फिर लंग्स कैपेसिटी बोलते हैं। तो दोस्तों इसको हम बोलते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम बोलते हैं दोस्तों। जब भी हम तेज़ी के साथ सांस को बाहर फेंकते हैं, एक्सहेल करते हैं, तो जो उसके बाद जो फेफड़े में हवा बचती है उसको हम बोलते हैं दोस्तों रेजिडुअल वॉल्यूम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, आराम की स्थिति में सामान्य व्यक्ति एक मिनट में कितनी मिलीलीटर ऑक्सीजन ले लेता है? यानी जब हम रेस्ट कर रहे होते हैं, आराम कर रहे होते हैं, तो एक मिनट में हम कितने मिलीलीटर ऑक्सीजन इंटेक कर लेते हैं दोस्तों? 350 से 450 मिलीलीटर, 250 से 350 मिलीलीटर, 400 से पाँच साढ़े पाँच सौ मिलीलीटर या फिर 600 से 700 मिलीलीटर। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका 250 से 350 मिलीलीटर, यानी कि ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 250 से 350 मिलीलीटर ऑक्सीजन एक सामान्य व्यक्ति आराम की स्थिति में इंटेक कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, शारीरिक अभ्यास के दौरान एक खिलाड़ी एक मिनट में कितनी ऑक्सीजन लेता है? 100 मिलीलीटर, 200 मिलीलीटर, 4500 से 5000 मिलीलीटर या फिर 6000 से 7000 मिलीलीटर। तो यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन होगा दोस्तों, जब भी एक स्पोर्ट्स पर्सन होता है ना, वो एक मिनट के अंदर 4500 से 5000 मिलीलीटर ऑक्सीजन इनटेक कर लेता है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा कि एक खिलाड़ी एक मिनट के अंदर कितनी ऑक्सीजन लेता है, 4500 से 5000 मिलीलीटर ऑक्सीजन इनटेक कर लेता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वाकई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दाएं फेफड़े में यानी कि हमारे राइट लंग में कितने लोब्स होते हैं? तो देखो दोस्तों, हमारे लंग्स में ना दो पार्ट होते हैं, एक राइट एक लेफ्ट, है ना, दो लंग्स होते हैं। अब इन लंग्स में भी ना लोब्स होते हैं, पार्ट्स होते हैं अलग अलग। जैसे आपका, और एक एक चीज़ ध्यान रखना कि लंग्स में टोटल पाँच लोब्स होते हैं। अब किसी एक में तीन होते हैं और किसी एक में दो होते हैं, तो चार और पाँच तो यहाँ ऑप्शन में होगा ही नहीं, ये गलत हो जाएगा आपका। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपके दाएं फेफड़े के बारे में यानी कि राइट लंग्स के बारे में पूछा है ना, तो राइट लंग्स में आपके तीन लोब्स होते हैं दोस्तों। ठीक है, कितने लोब्स होते हैं? तीन लोब्स होते हैं। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो option A is the correct answer. आपके दाएं फेफड़े में यानी कि राइट लंग में तीन लोब होते हैं। अब बच गए दो लोब, तो जाहिर सी बात है वो आपके लेफ्ट लंग में होंगे। ठीक है, या हो सकता है अगला क्वेश्चन वही हो आपका, देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होता है हमारा। फेफड़े में नहीं, वो क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, फिर भी आप ध्यान रखना कि आपके बाएं फेफड़े में दो होते हैं और दाएं फेफड़े में तीन होते हैं। ठीक है, लोब्स। फेफड़े में हवा भरने की क्षमता कितनी होती है? हमारी जो लंग्स की कैपेसिटी होती है हवा भरने की ना, वो कितनी होती है दोस्तों? 4.50 से 5 लीटर, 1 से 2 लीटर, 8 से 9 लीटर या फिर 1 से 7 लीटर। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो आपका आ, सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, 4.50 से लेके पाँच फाइव लीटर तक। ठीक है, यानी साढ़े चार से मिनिमम साढ़े चार लीटर और मैक्सिमम पाँच लीटर फेफड़ों में हवा भरने की क्षमता होती है। हमारे लंग्स की जो कैपेसिटी होती है ना, एयर कैपेसिटी, वो होती है साढ़े चार से पाँच लीटर के बीच में, ठीक है। शरीर में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, एल्वियोलाइज में, या दोनों माइटोकॉन्ड्रिया एल्वियोलाइज में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा हमारा एल्वियोलाई, ठीक है। ध्यान रखना दोस्तों, जो हमारी गैसों का आदान प्रदान होता है ना, यानी कि गैसें कुछ अंदर जा रही हैं और कुछ बाहर निकल रही हैं, ठीक है, फेफड़ों के अंदर जा रही हैं और फेफड़ों से बाहर निकल रही हैं, आदान प्रदान हो रहा है। गिव एंड टेक वाला जो प्रोसेस होता है ना रेस्पिरेट रेस्पिरेशन के दौरान, वो हमारा एल्वियोलाई में होता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी एल्वियोलाई। एल्वियोलाई में ही आपका गैसों का आदान प्रदान होता है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। एल्वियोलाई में व्यक्ति द्वारा सांस में ली गई ऑक्सीजन किस कोशिका में मिलती है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जब भी एल्वियोलाई में, मतलब जो हम सांस लेते हैं उसमें एल्वियोलाई में जो ऑक्सीजन जाती है ना, वो कौन सी सेल में जाकर के मिलती है, ठीक है, कौन सी सेल में जाके मिलती है? ल्यूकोसाइट्स में, थ्रोम्बोसाइट्स में, आरबीसी में या डब्ल्यूबीसी में। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा लाल रक्त कणिकाएं, यानी कि रेड ब्लड सेल्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी आरबीसी, ठीक है दोस्तों। यानी कि एल्वियोलाई में जो सांस ली गई है उसमें ऑक्सीजन जो मिलती है वो कौन सी कोशिका में जाके मिलती है? वो हमारी आरबीसी में जाकर के मिलती हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ध्वनि यंत्र यानी कि वॉइस बॉक्स का दूसरा नाम क्या है? यानी कि साउंड बॉक्स भी बोलते हैं इसको दोस्तों, वॉइस बॉक्स को, ठीक है। ध्वनि यंत्र जहाँ से हमारी आवाज़ निकलती है उसका दूसरा नाम पूछा है, जैसे लैरिंग्स है, फेरिंग्स है, ट्रैकिया है या ओसोफेगस है। तो दोस्तों इन चारों ऑप्शंस में जो सही ऑप्शन होगा आपका वो क्या होगा दोस्तों? वो होगा आपका लैरिंग्स, जिसको हम ध्वनि यंत्र यानी कि साउंड बॉक्स बोलते हैं। और आपने देखा होगा उसको हम कौआ कह के भी बुलाते हैं ना, टेटुआ वगैरह सुना होगा आपने, बहुत से लोग बोलते हैं कि इसका गले में टेटुआ होता है, है ना, कौआ। वो एक्चुअल में हमारा साउंड बॉक्स या वॉइस बॉक्स होता है जिसे हम लैरिंग्स के नाम से जानते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन ए सही हो जाएगा, लैरिंग्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। फेफड़ों के ऊपर चढ़ी हुई दोनों झिल्ली के नाम क्या? एक्चुअली फेफड़ों में ना डबल लेयर की एक परत होती है, इसमें दो झिल्ली लिख दिया है, डबल लेयर की परत होती है हमारे फेफड़ों के ऊपर, ठीक है। उसका नाम क्या है दोस्तों? पार्शियल प्लूरा होता है या प्लूरा होता है या दोनों होती हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पार्शियल प्लूरा, ठीक है। फेफड़ों के ऊपर हमारे डबल लेयर्स चढ़ी होती है दोस्तों, जिसको हम पार्शियल प्लूरा बोलते हैं, लेयर या झिल्ली जो भी आप कह लो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए सही हो जाएगा, पार्शियल प्लूरा ही वो झिल्ली होती है जो फेफड़े के ऊपर या उसको कवर करके रखती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, श्वसन दर सबसे कम कब होती है? ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन आपने देखा होगा ये यूपीटीजीटी का फेवरेट क्वेश्चन है, मैक्सिमम टाइम पूछा गया है उसमें, ठीक है। तो ऑप्शन आपके हैं सोते समय, खेलते समय, दौड़ते समय या फिर भोजन करते समय। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों सोते समय, ठीक है। श्वसन दर्द हमारी सबसे कम कब होती है? जब हम आराम कर रहे होते हैं, सो रहे होते हैं, ठीक। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, सोते समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निःश्वसन यानी कि इंस्पायरेशन की अवस्था में डायफ्राम, यानी कि जब हम सांस को अंदर खींच रहे हों, ठीक है, सांस को क्या कर रहे हों, अंदर खींच रहे हों, तो डायफ्राम की स्थिति क्या होगी? फूलेगा या पचकेगा या कोई डिफरेंस नहीं होगा। आपके ऑप्शन है सिकुड़ता है, फैलता है या कोई बदलाव नहीं होता या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, सिकुड़ता है। बिल्कुल दोस्तों, जब हम सांस को अंदर खींचते हैं तो हमारा डायफ्राम क्या होता है, वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, यानी कि सिकुड़ता है दोस्तों अंदर भरने पर, ठीक है। ध्यान रखना आपका यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा सिकुड़ता है। इंस्पायरेशन के टाइम पे हमारा डायफ्राम क्या होगा, सिकुड़ेगा दोस्तों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, श्वसन केंद्र कहाँ स्थित होता है? ठीक है, रेस्पर रेस्पिरेशन का जो सेंटर होता है ना दोस्तों, वो एक्चुअल में कहाँ होता है, हमारे माइंड में होता है, ठीक है। अब यहाँ चारों ही चीज़ें माइंड से रिलेटेड हैं। आपका हाइंड ब्रेन हो गया, फोर ब्रेन हो गया, मिड ब्रेन हो गया या मेडुला हो गया, ठीक है। तो ध्यान रखना है दोस्तों, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा मेडुला। मेडुला आपने सुना होगा, मेडुला ऑब्लोंगेटा है ना। मेडुला ही वो एक सेंटर पॉइंट है जो कि रेस्पिरेशन का सेंटर पॉइंट है। यहीं से आपका जो श्वसन होता है ना वो कंट्रोल भी किया जाता है दोस्तों, ठीक है। क्लियर हुआ? ठीक है, तो श्वसन केंद्र कहाँ पर होता है हमारा? श्वसन केंद्र होता है हमारा मेडुला में। कहाँ होता है? मेडुला में, और ये ब्रेन का पार्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जैविक ऑक्सीकरण यानी कि बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन में ऊर्जा जो होती है वो किस फॉर्मेट में बाहर निकलती है, किस रूप में निकलती है बाहर? ग्लूकोज के रूप में निकलती है या लैक्टिक एसिड जिसको हम दुग्धाम्ल बोलते हैं उस फॉर्म में निकलती है, एटीपी यानी कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट इस फॉर्म में निकलती है, या फिर एडीपी एडेनोसिन डाइफॉस्फेट। तो देखो दोस्तों, ग्लूकोज और लैक्टिक एसिड तो होना ही नहीं है, और यहाँ एटीपी और एडीपी में मैक्सिमम लोग पता रहता है लेकिन फिर भी कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी एटीपी, ठीक है। बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन में जो एनर्जी बाहर निकलती है वो एटीपी के फॉर्मेट में बाहर निकलती है, रिलीज होती है, ठीक है। और इसके ध्यान रखना दोस्तों, इसके आपसे एडीपी और एटीपी के ना फुल फॉर्म्स भी पूछ लेता है, ठीक है। और हमारा आज का मेन और आखिरी क्वेश्चन है जो कि सभी एग्ज़ाम में पूछा जाता है, चाहे वो आपका एलटी ग्रेड हो, यूपीटीसीटी हो, EMRS कह लो, उसका तो ये फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम हो रहा है दोस्तों, ठीक है। और KVS का एग्ज़ाम हो, NVS का, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलता ही मिलता है। यानी मनुष्य में वायु का बाहर से फेफड़ों में पहुंचने का सही क्रम, जो हम ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं उसका सही एक फॉर्मेट क्या होता है दोस्तों, किस सीक्वेंस में जाती है। हाँ, तो देखो दोस्तों, इसका जो सही सीक्वेंस होता है, सबसे पहले हमारे नाक में जाती है, यानी नोज़ में जाती है, फिर इसके बाद वो हमारी फेरिंग्स में जाती है, ठीक है, फेरिंग्स है ना, फेरिंग्स में जाती है। फेरिंग्स मतलब हो गया आपका शायद ग्रसनी, ग्रसनी बोलते हैं मेरे ख्याल से फेरिंग्स को, ठीक है। फिर इसके बाद वो आपके लैरिंग्स में जाती है, साउंड बॉक्स जो होता है हमारा। इसके बाद वो ट्रैकिया में जाती है, फिर ब्रोंकी में, ब्रोंकाई में जाती है, फिर इसके बाद ब्रोंकियोल्स में, फिर सेकंड लास्ट एल्वियोलाइज में, देन इसके बाद आपके पूरे फेफड़ों में फैल जाती है। तो यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा आपका ऑप्शन ए। सबसे पहले नाक में आएगी, फिर फेरिंग्स में, फिर लैरिंग्स में, फिर ट्रैकिया में, फिर ब्रोंकाई में, फिर bronchioles, then alveoli and the last is lungs. आशा करता हूं दोस्तों मेरी ये वीडियोस आपको काफ़ी पसंद आ रही होंगी और का, आपके काफ़ी काम आ रही होंगी दोस्तों। दोस्तों अभी मैं कोशिश करूंगा कि सबसे पहले मैं टॉपिक वाइज आपके सारे इंपॉर्टेंट MCQs या क्वेश्चंस हैं उनको मैं कंप्लीट करा दूं। देन अभी मेरे एक भाई ने बोला था कि सर आप इसमें थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट भी लाइए, तो मैं बिल्कुल आपको थ्योरेटिकल पार्ट भी अगर टाइम रहेगा तो मैं थ्योरेटिकल भी पूरी तरीके से लाने की कोशिश करूंगा। और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं मेरे को, ताकि मैं कोशिश करूंगा कि आपको रेगुलर वीडियोस प्रोवाइड हो सके। एक्चुअली मैं कुछ लगभग एक महीने से बीमार चल रहा था, जिसकी वजह से मैं वीडियोस कंटिन्यू नहीं ला पा रहा था, बट अब आपको regular daily per day videos मिलेगी। और मेरा प्रयास है कि मैं आपको अब इसमें से Physical Education जो भी TGT PGT के क्वेश्चंस है ना, इसमें मैं आपको डेली एक स्पोर्ट्स का भी पार्ट लेके चलूँ, हम अपना खेल वाला भी कंप्लीट करते चलें, और जो ये थ्योरेटिकल पार्ट है, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, सोशलॉजी है, हेल्थ एजुकेशन है, जितनी भी चीज़ें, इनको भी एक क्वेश्चन इनसे रिलेटेड रहे और एक क्वेश्चन हमारा पर्टिकुलर स्पोर्ट्स से रिलेटेड रहे। हम पर्टिकुलर एक गेम्स को भी लेकर के मैं कोशिश करूँगा क्वेश्चन सीरीज़ लाने की प्रयास करता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ आपको हमारा आज का वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। जो भी भाई बहन इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें, ताकि हम ऐसी ही वीडियो आपके लिए बनाते रहें और आपकी तैयारी में मदद करते रहें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।